एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें एक लड़के को दिखाया जाता है और ये इस सीरियल का मेन हीरो है और इसका नाम है खैम। इसके हाथ में हमें एक लेटर को भी दिखाया जाता है जो इसकी लवर ने इसके लिए छोड़ा है और इस लेटर को पढ़कर वो बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है और खोया खोया जाता रहता है, लेकिन तभी उसे एक गाड़ी टक्कर मार जाती है और वह वहीं पर गिर जाता है। हमें इस लेटर के द्वारा पता चलता है कि ये इसकी लवर ने लिखा है और उसमें वो कहती है कि मैं तुम्हें छोड़कर जा रही हूँ। और इसके बाद जो हमें कहानी दिखाई जाती है वो आगे सात साल बाद की होती है, जहाँ पर कैंप अब बिल्कुल बदल चुका है और उसकी लाइफ भी चेंज हो गई है। कैंप अब बैंकॉक का बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया है और उसकी एक फैब्रिक की कंपनी है और वह अपने ब्रांड को लॉन्च करने के लिए दुनिया के अलग अलग देशों में जाकर अपना इवेंट रखता है। इतनी कम उम्र में इतना बड़ा बिजनेसमैन बनने के कारण लोग उसे अपना आइडल समझते हैं और कैंप का तो बिहेवियर बिल्कुल चेंज हो चुका था, वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी और अकड़ू किस्म का बन चुका था। जब भी वो अपनी बिजनेस ट्रिप से वापस आता है तो ऑफिस में तो भाग दौड़ ही मची रहती है, क्योंकि कैंप को अपना काम बिल्कुल परफेक्ट चाहिए होता है और अगर जिसका काम परफेक्ट ना हो उसे तो वो भारी कर देता है। मैनेजर ने बॉस के लिए एक नई सेक्रेटरी को ज्वाइन किया है और उसका नाम है वदी। मैनेजर सेक्रेटरी को बताता है कि आज हमारे बॉस बिजनेस ट्रिप से वापस आ रहे हैं तो उन्हें लेने के लिए हमें एयरपोर्ट पर ही जाना होगा। वहाँ जाकर वो बॉस को बोलता है कि सर, हमने आपके लिए एक नई सेक्रेटरी को ढूंढ लिया है। लेकिन बॉस जैसे ही उसकी शक्ल देखता है तुरंत बोल जाता है कि इस लड़की को मैं जॉब पर नहीं रखने वाला, मैं इसे नौकरी से निकाल रहा हूँ और मुझे कभी अपनी शक्ल मत दिखाना। ये देखकर तो मैनेजर और जो कुलीग होते हैं वो समझ जाते हैं कि बॉस का मूड आज बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। दूसरी तरफ हमें वादी को दिखाया जाता है जिसे कोई टक्कर मार देता है और वह वहाँ पर गिर जाती है। कैंप के दिल में तो बिल्कुल भी दया नहीं होती, वो उसे गिरता हुआ देखता है लेकिन इग्नोर करके वहाँ से चला जाता है और वह सीधे अपने ऑफिस न जाकर आज घर चला जाता है। घर आने के बाद मैनेजर कैंप को समझाता है कि ये लड़की इस जॉब के लिए बहुत अच्छी है क्योंकि इसे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस भी है और इससे पहले ये लड़की अपने पति की कंपनी में ही सेक्रेटरी की जॉब कर चुकी है और इसे बहुत सारी लैंग्वेजेस भी आती है और ये हमारी कंपनी के काम को बहुत अच्छी तरीके से करेगी। मैनेजर उसे ये भी बताता है कि इस लड़की के पति की डेथ हो चुकी है और इसके दो जुड़वा बच्चे हैं और उसे इस नौकरी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कैम्प कहता है कि मैं इसे जॉब पर नहीं रखने वाला। तो जाते जाते मैनेजर कहता है कि इस लड़की का इंटरव्यू हमने आपके टीवी में सेव कर रखा है, अगर आपका मन बदले तो इसका इंटरव्यू देख लेना और फिर इसे जॉब पर बुला लेना। उसके बाद वादी को दिखाया जाता है जो अपने घर वापस आती है। उसकी फैमिली उसके लिए एक सरप्राइज़ प्लान करके रखती है, सोचती है कि आज हमारी बेटी को फर्स्ट डे ही जॉब मिल गई है और उसके जो जुड़वा बच्चे होते हैं वो भी अपनी मॉम के लिए तरह तरह की चीज़ लेकर आए होते हैं और सेलिब्रेशन करते हैं। लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि उसे तो फर्स्ट डे ही जॉब से निकाल दिया गया है तो वो सभी शॉक हो जाते हैं।
दूसरी तरफ वादी को दिखाया जाता है जो अपने रूम में बैठी होती है तो उसके ट्विंस बच्चे आते हैं जिसका नाम काय और गाय होता है। वो अपनी मोम से पूछते कि मॉम आपको किसने जॉब से रिजाइन करा दिया और क्यों? वदी उनसे कहती है कि मैंने कुछ ऐसा किया है जिसकी वजह से मेरा बॉस मेरी शक्ल देखकर ही मुझसे गुस्सा हो जाता है। फिर हमें कैंप को दिखाया जाता है जो अपने फ्लैशबैक में सोच रहा होता है कि मैं और वादी पहले कितने अच्छे लवर्स हुआ करते थे, लेकिन एक दिन वो उसे एक लेटर लिखकर छोड़कर चली जाती है और फिर शादी कर लेती है। बाद में कैंप को पता चलता है कि उसने उसी कंपनी की जो सीईओ है उससे शादी कर ली है और इसी बात से वो बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है और उसे अपनी जॉब पर भी रखने के लिए तैयार नहीं होता। कैंप उसके इंटरव्यू को सुनना तो नहीं चाहता था, लेकिन गलती से उससे टीवी ऑन हो जाता है। वो जब तक टीवी बंद करने वाला होता है तो वो सुन लेता है कि वदी उसमें कह रही होती है कि उसके हस्बैंड ने उसे बहुत अच्छी चीज़ें सिखाई है, चाहे कैसा भी इन्वायरमेंट हो वो अपने टास्क को बहुत अच्छे तरीके से पूरा करती है, चाहे उनके सामने कितनी भी डिफ़िकल्टीज हो। उसकी बातों को इतना सुनते ही कैंप के मन में रिवेंज जाग उठता है और वह सोचता है कि वो इसे जॉब पर रखेगा और उसकी लाइफ को बद से बदतर बना देगा। कैम अपने मैनेजर को फ़ोन करके कहता है कि उसे जॉब पर रख लो। फिर दूसरी तरफ हमें मैनेजर को दिखाया जाता है जो वदी को कॉल करके बता रहा होता है कि सुबह तुम्हें ऑफिस आना है और एक मिनट की देरी भी हमारे बॉस को बर्दाश्त नहीं होगी। सुबह सुबह वदी बहुत जल्दी उठकर तैयार होती है और फिर अपने बच्चों से मिलकर अपने काम के लिए चली जाती है। उसके डैड ने उसे एक कार दी होती है जो बहुत ज़्यादा पुरानी होती है। उसी में बैठकर वो अपने काम के लिए जा रही होती है कि उसे रास्ते में कॉल आती है। जिसकी उसे कॉल आती है वो होता है युवा, और युवा इसका स्टेपसन है। युवा इसकी हेल्प करता है, इसकी कार को सही करता है और इन दोनों को देखकर ऐसे लगता है कि ये बहुत अच्छे फ्रेंड्स भी हैं। कार को ठीक होने में थोड़ा टाइम लग जाता है और उसकी वजह से वदी अपने ऑफिस पहुंचने में सिर्फ दो मिनट ही लेट हो जाती है और इस बात पर उसका बॉस उसे बहुत ज़्यादा सुनाता है। कैंप उसे लास्ट वार्निंग देते हुए कहता है कि मुझे चीटर और झूठ बोलने वाले लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं। और आज तो वादी का ऑफिस में पहला दिन बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला था। अब तो कैंप उसे बहुत ज़्यादा परेशान करने लगता है। वो चेयर पर बैठने वाली होती है तो बोलता है कि ये गेस्ट के लिए है। वो सोफ़े पर जाती है तो बोलता है कि सोफ़े इतनी दूर है, तुम मुझे सुनोगी कैसे? उसे देखकर तो ऐसे लगता है कि शायद वो ज़मीन में बैठ जाए, लेकिन वो बाहर जाती है और अपने लिए चेयर लेके आ जाती है। कैंप उसकी छोटी छोटी बातों पर उसे डांटता रहता था और ये बात वदी ने भी रियलाइज़ कर ली थी कि वो उससे बदला लेना चाहता है, लेकिन वो भी उसकी बातों को सहन करेगी क्योंकि उसे जॉब की ज़रूरत है। कैंप उसको बहुत ज़्यादा काम देता और समय कम, ताकि उसे डांटने का मौका मिल जाए, लेकिन वदी इतनी कैपेबल होती है कि वो अपने सभी काम को टाइम पर ही पूरा कर लेती। उसके हर ऑब्जेक्शन पर उसे कोई ना कोई जवाब मिल ही जाता, लेकिन वो जानता था कि ये बहुत ज़्यादा कैपेबल है। उसे वदी का काम तो पसंद आ रहा था, लेकिन वो फिर भी वदी से कहता है कि दुनिया में उसे चीटर और झूठे लोग सबसे ज़्यादा नापसंद होते हैं और वह वदी को हर समय जली कटी बातें ही सुनाता रहता था।
इससे आगे हमें दिखाया जाता है कि एक दिन वदी ऑफिस में काम कर रही होती है तो उसके पास युवा की कॉल आती है। युवा वदी को थैंक्स बोलता है ड्रेस सेलेक्ट करने के लिए, क्योंकि उसका इंटरव्यू होता है और इंटरव्यू भी बहुत अच्छा जाता है, तो इसलिए ही वो वदी को कॉल करता है। दूसरी तरफ उसका बॉस कैंप आ जाता है और वदी की बातें सुन लेता है। फिर उसे डांटने लग जाता है कि तुम्हें अगर अपने लिए नया पति ढूंढना है तो ऑफिस के टाइम में तुम किसी से भी बात नहीं करोगी, ये ऑफिस का टाइम है और तुम यहाँ पर सिर्फ काम पर ही ध्यान दोगी। वदी उसके द्वारा कही गई सभी बातों को बर्दाश्त कर लेती है। फिर कैंप उसे एक टास्क देता है और उसे लिस्ट देते हुए बोलता है कि ये सारे फैब्रिक की फ़ाइल है, तुम्हें ये ढूंढ कर लानी है, लेकिन तुम किसी की भी हेल्प नहीं लोगी। फिर हमें दोनों छोटे बच्चों को दिखाया जाता है जो टीवी पर अपने भाई का इंटरव्यू देख रहे होते हैं और वो अपने भाई को बहुत ज़्यादा प्यार भी करते हैं। दूसरी तरफ हमें वदी को दिखाया जाता है जिसका ऑफिस में बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल हो रहा था। वदी भी अपने काम की बहुत पक्की होती है, वो सारी फाइलों को लेकर आती है और उसे रखने के लिए पूछती है तो कैंप उसे बोल देता है कि टेबल पर तो रखनी ही नहीं है, और फिर वह उन सारी फाइलों को नीचे ही ढेर लगाने लगती है। कैम भी ये जानता था कि वदी अपने काम को बहुत अच्छे तरीके से कर रही है, लेकिन फिर भी वह उसके काम में नकल उतारने से नहीं मानता और उसे जैसे तैसे तंग करता ही रहता है। लेकिन दूसरी तरफ वदी भी सारी फाइलों को इकट्ठा करते हुए ढेर लगा देती है, क्योंकि वो फैब्रिक की फ़ाइल होती है तो बहुत ज़्यादा हैवी भी थी। कैंप इतनी फाइलों के ढेर में से सिर्फ एक फ़ाइल निकालता है और वदी से कहता है कि अब सारी फाइलें वापस लेके जाओ। मैनेजर भी वहाँ होता है और वह देख रहा होता है कि बॉस इसे बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है और ये लड़की बर्दाश्त की जा रही है। तो वो कैंप से कहता है कि आपके लिए फिर से नई सेक्रेटरी मिलनी बहुत मुश्किल हो जाएगी। फिर हमें अगले दो कैरेक्टर को दिखाया जाता है और ये कोई और नहीं है, ये है युवा की सिस्टर्स और ये दोनों काय और गाय की भी स्टेप सिस्टर हैं। यहाँ ये अपने भाई से मिलने आती है और फिर उसकी तारीफ़ें करती है कि भाई आज तो आप इंटरव्यू में बहुत अच्छे लग रहे थे। और उसके बाद ये कहने लगती है कि हम अपनी प्रॉपर्टी में से काय और गाय को थोड़ा सा हिस्सा भी नहीं देंगे। तो यहाँ पर उनका भाई कहता है कि पिताजी ने प्रॉपर्टी को हम पांचों भाई बहन में बांटा है और इसमें हमारा हक नहीं है कि हम दूसरे का हिस्सा छीनें, प्रॉपर्टी पांचों भाई बहनों के बीच ही बटेगी। लेकिन इन दोनों बहनों को तो ये बात बिल्कुल मंजूर नहीं है, क्योंकि उन्हें अपनी स्टेप मॉम वादी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। दूसरी तरफ हमें वादी को ऑफिस में दिखाया जाता है जहाँ पर दूसरे कुलीग उससे बहुत अच्छी तरीके से बातें कर रहे होते हैं, क्योंकि उनको पता है कि बॉस वादी को बहुत ज़्यादा परेशान करता है। वो लड़कियाँ वादी को बताती है कि अगर कोई सेक्रेटरी अच्छे से ड्रेसअप होकर आ जाती तो बॉस उसे ये बोलकर निकाल देता कि मुझे कोई डांसर नहीं चाहिए। अगर कोई सेक्रेटरी उसे ठंडी कॉफ़ी दे देती तो वो भी बाहर हो जाती और अगर कोई उसे जवाब दे देती तो उसकी तो खैर ही नहीं होती। हमें नहीं पता कि बॉस ने कितनी सेक्रेटरी को यहाँ से निकाल दिया है।
और फिर वदी से कहती है कि हमें नहीं पता कि तुम यहाँ कितने समय तक टिक पाओगी। कैंप ने वदी के लिए एक मैसेज छोड़ा होता है और उसमें लिखा होता है कि एक बजे मुझे बिल्डिंग के बाहर मिलो। वो इस इंतज़ार में होता है कि वदी थोड़ी सी भी लेट हो जाए तो मैं उसे सुनाऊं और जॉब से निकाल ही दूँ, लेकिन वो भी अपने टाइम की पक्की होती है, गिरते पड़ते वो टाइम पर पहुँच ही जाती है। वो वदी को थोड़ा बहुत सुनाता है और अपनी कार में बिठाकर मीटिंग के लिए चल देता है। रास्ते में वो वदी के हाथ में उसी रिंग को देखता है जो काफ़ी समय पहले उसने वदी को गिफ्ट दी थी और उसे प्यार के सिंबल के तौर पर उसकी निशानी थी। तो उसका मूड ही ख़राब हो जाता है। वो अपनी कार को साइड में लगाता है और कार में से वदी को उतार देता है और उसे वार्निंग देता है कि अगर तुम दो बजे तक उस मीटिंग में नहीं पहुंची ना तो तुम अपना सामान पैक ही समझो और अपनी नौकरी से हाथ धो बैठो। कैंप उस होटल में पहुंच जाता है जहां पर वो क्लाइंट उसका वेट कर रहा होता है। वह ये देखकर खुश हो जाता है कि वदी अभी तक टाइम पर नहीं पहुंची है और वह अब उसे डांटेगा और जॉब से निकाल ही देगा। जब वो क्लाइंट के पास पहुंचता है तो क्लाइंट उसे बताता है कि सर आपकी सेक्रेटरी बहुत अच्छी है और उसने मेरी बहुत हेल्प की है और मेरा फेवरेट शेफ़ भी उसने बुला दिया है। और ये सुनकर तो वो शौक ही हो जाता है। फिर उसे अपना पास्ट याद आने लगता है कि कैसे वदी उसके लिए सारे काम को अरेंज करके रखती थी। और फिर हमें एक नई कैरेक्टर को दिखाया जाता है। इस लड़की का नाम लॉन है और आज ये जाने वाली है कैंप के साथ डिनर पर। और आज क्या ये कैंप के साथ डिनर पर जा पाएगी, ये देखने के लिए तो हमें अगले एपिसोड का वेट करना ही होगा।